दोस्तो realistic sketch बनाना बहुत अच्छा लगता है तो आज इनका sketch बनाया है उनका नाम मैं नहीं बताऊंगा हाला कि आप title में नीचे पढ़ चुके होंगे और फिर भी मैं यह चाहता हूँ कि आप उनके बार में थोड़ा सा find out करें थोड़ा सा पता करें और जब आपको पता चलेगा तो आपको बहुत खुशी महसूस होगी बहुत inspiration मिलेगी ठीक है तो आपको बहुत अच्छा लगेगा अब यह sketch बनाने के लिए मैंने क्या क्या चीज़ों का इस्तमाल किया है वो भी मैं आपको इबार बता देता हूँ जबकि कभी कबार ऐसे देखके लगता है कि यह realistic sketch बनाते है तो बहुत ज़ादा अच्छी चीज़े अच्छे materials होंगे तो आप कैसे भी materials के साथ उसका optimum use करके एक बहुत अच्छा कुछ एक बहुत अच्छी fine results को लेके आ सकते है तो मैं आपको materials बता देता हूँ चलिए देखते अपने materials तो दोस्तो यह charcoal pencil है जर्नल ब्रैंड की बहुत ही अच्छी pencil होती है मैं हमेशा अपने most of sketches इसी pencil से बनाता हूँ और यह sketch भी शिरिफ मैंने यही pencil से बनाया है दूसरा यह nade eraser होता है यह बहुत जादा soft और versatile eraser है यह बहुत सारे artists use करते हैं और काफी अच्छा results देते हैं और एक simple सा blending stem है जो मैं हमेशा use करता हूँ आप अपना stem बना भी सकते हो और बाजार में मिल जाएंगे चलिए अपना sketch देखते हैं झालिए अपना भी सकते हैं झालिए अपना भी सकते हैं झालिए अपना भी सकते हैं झाल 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 तो दोस्तों ये स्केच आपको कैसा लगा जरूर बताईए लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना भूलिए नमस्ते